नमस्कार मैं हूँ इंद्रमौ हे चीन के लोग आप तो भगवान से भी बड़े हो गए क्या कहें आपको किस मुह से कहें आपने तो इंतहा कर दी लगभग 200 से ज़्यादा देश आपकी वज़र से रात दिन मौत का आकरा गिन रहे हैं और आप तमाम दुखों से पार पाकर मस्त होकर जल कीडा कर रहे हैं ओहो ओहो आपके इन वीडियो और तस्वीरों को देखकर मानब जाती को चुल्लू भर पानी में डूब कर मर जाना चाहिए आपने पहले एक वाइरस बनाया लोगों तक पहुचाया पूरे विश्व को बंद कराया फिर ठीक हो गए और अब वाटर पार्क में ब्लू है पानी पानी कर देए शर्म नहीं आती आप चीन के लोगों कुछ तो शर्म करो वुहान के लोगों भगवान से तो डरो उपर वाला कहीं फिर से तुम्हें श्राप ना दे दे नहीं तो नीचे जवीन वालों की तो ऐसी हाई लगेगी कि पूछो मत हम यहां रात दिन डरे सहमे से काट रहें कि कोरोना ना हो जाएगी पता नहीं कब बाहर जाएंगे कब होटल में खाएंगे कब वाटर पार्क में नहाएंगे लेकिन आप लोग ऐसा लग रहा है कि सबसे मुक्त हो गए कैसे मुक्त हो गए भाई यही बता दो बढ़ना नाच नाच कर ऐसे मत रिजाओ दूसरे देशों की हाई तो मत ही लो सोशल मीडिया का जवाना है तस्वीर और वीडियो क्या पता मंगल और चांद पर भी देखी जा रही हो इसलिए थोड़ा तो शर्म करो इस वाटर पार्क में पार्टी करने से पहले दूसरे देशों के तरफ एक बार देख तो लेते वहान वाले तुम्हें पता नहीं तो बता देते हैं कि सेंटानली जनजाती जो थोड़े से ही हैं सुदूर अंडमान के कहीं जंगलों में रहते हैं वहां तक इंसान नहीं पहुँच पाया लेकिन तुम्हारा बनाया कोरोना पहुँच गया है इतना ही नहीं अमेजन के जंगल में रह रहे आदिवासी भी बीमारे तो फिर सोचो जड़ा हे वहान के मानब आप भी इसी पिर्थवी पर रहते हैं तो फिर ऐसी हरकर क्या है ये कपरे खोल कर पानी में छह छपाच छह देखी नहीं जा रही मुझसे ये वीडियो जब यह ख़बर आई तो लगा कि इस पानी में इन लोगों के सास आप काश भारत के लोग भी मजे कर रहे होते भारत ही क्यों पूरा विश्वी कर रहा होता लेकिन आप लोगों ने सास लेना मुश्किल कर दिया है तो फिर पार्टी क्या करेंगे बताओ ना तो किसी ने मास्क लगाया है ना ही सोशल डिस्टेंसिंग बस पार्टी के नाम पर मस्क पानी में कूद रहें शर्म करो चीन बालो शी जिंग पिन को तो इन लोगों के खिलाप मुकदमा दायर करवाना चाहिए पूरे विश्व को इनोंने आज शर्मिंदा कर दिया इन तस्वीरों को हटवा दो सोशल साइट से इन लोगों को सजा दो हम तो यही कहेंगे कि दूसरों को मुश्किल में डाल पार्टी करने वाले वुहान के लोगों तुम्हें भगवान कभी माफ नहीं करेगा मुझसे यह देखा नहीं गया आप इस वीडियो को देखकर क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं